Hello, my name is Ved and I welcome you to Program Your Mind. आज Life wisdom series में मैं आपके साथ एक ऐसा कॉन्सेप्ट शेयर करने जा रहा हूं जिसकी अंडरस्टैंडिंग के बाद आपके अंदर कभी जो Jealousy आती है, जलन की भावना आती है, वो मोटिवेशन में कन्वर्ट हो जाएगी। और सोचो अगर ऐसा हो जाए तो कितना चेंज क्रिएट हो सकता है आपकी लाइफ में। लेकिन इसके पहले कि हम आगे बढ़ें, मैं चाहता हूं कि आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को भी प्रेस करें so that you can watch every video. कई बार आपने ऐसा महसूस किया होगा कि किसी दूसरे इंसान की सफलता को देख के, उसकी सक्सेस को देख के, या उसकी ज़िंदगी में जो रिजल्ट्स हैं उन्हें देख के अंदर से एक Jealousy की फीलिंग आती है, एक जलन की भावना आती है। अब कई लोग इसे एक्सेप्ट करते हैं और बहुत सारे लोग इसे एक्सेप्ट नहीं करते क्योंकि उन्हें लगता है लोग मेरे बारे में क्या सोचेंगे। लेकिन अगर डीप डाउन चेक करें, खुद के अंदर झांक के देखें, तो ये फीलिंग ऑलमोस्ट हर किसी को कुछ ना कुछ लेवल तक ज़रूर आती है। उसके अकॉर्डिंग वो थॉट्स कैसे क्रिएट करेगा ये डिपेंड करता है कि उसका लेवल ऑफ एग्जिस्टेंस क्या है। बहुत लोअर लेवल ऑफ एग्जिस्टेंस होगा तो शायद आपको बहुत ज़्यादा गुस्सा आएगा या बहुत ज़्यादा बुरा लगेगा। हो सकता है आप भला बुरा सोचोगे उस इंसान के बारे में। उससे थोड़ा ही अच्छी लेवल होगी आपकी एग्जिस्टेंस की, तो हो सकता है कि आपके मन में ये फीलिंग आए कि मेरे साथ ही ऐसा क्यों होता है, मैं इतना सक्सेसफुल क्यों नहीं हूँ। आप और भी ज़्यादा अच्छे लेवल पे होगे तो आपके थॉट्स डिफरेंट होंगे, आप उस इंसान को अप्रिशिएट करोगे कि वाह, भगवान ने उसको इतना अच्छा रिजल्ट दिया, इतना कुछ अपनी ज़िंदगी में दिया है। तो ये तो जिस तरह के थॉट्स आते हैं ये डिपेंड करते हैं आपका लेवल ऑफ एग्जिस्टेंस क्या है। लेकिन इसके बैकग्राउंड में साइंस ऑफ माइंड के अकॉर्डिंग मैं आपको एक चीज़ बताता हूँ, NLP, neuro linguistic programming, जिस पर मैं वर्क करता हूँ, उसकी जो मेरी अंडरस्टैंडिंग डेवलप हुई लास्ट टेन इलेवन ईयर्स में, उसके अकॉर्डिंग मैं आपको एक ऐसी चीज़ बताता हूँ जिससे आपका चीज़ों की तरफ देखने का नज़रिया एकदम से बदल जाएगा। मैं एक एग्जाम्पल देता हूँ, उससे आपको समझ में आएगी बात। अगर आप क्रिकेटर नहीं हैं, यानी कि आप क्रिकेट खेलने वाले पर्सन नहीं हैं, तो क्या आपको सचिन तेंदुलकर या विराट कोहली को देख के कोई जलन की फीलिंग आती है? क्या उनकी सक्सेस को देख के आपको जलन होती है? नहीं, ऐसा नहीं होता। अगर आप सिंगिंग के फील्ड में नहीं हैं तो क्या किसी बहुत ही सक्सेसफुल सिंगर को देख के क्या आपको ऐसी जलन की फीलिंग आती है? नहीं, वहां पे भी आपको ये फीलिंग नहीं आती। यानी कि कोई भी ऐसा पर्सन जो किसी और फील्ड में सक्सेसफुल है उसे देख के आपको जलन की फीलिंग नहीं आती, लेकिन आप जिस प्रोफेशन, जिस फील्ड में हैं, आप जहां पे काम कर रहे हैं, अगर उसमें आपको अपने से ज़्यादा सक्सेसफुल कोई पर्सन मिल जाता है तो आपको वो Jealousy फील होनी शुरू हो जाती है। इसमें गहरी बात क्या है, समझने वाली बात क्या है, वो ये है कि आपका माइंड उस जलन को क्रिएट करके, यानी कि उस अनईजीनेस को क्रिएट करके आपको ये मैसेज देने की कोशिश कर रहा है आपका SUBCONSCIOUS Mind कि you too have that potential, आपके अंदर भी वो पोटेंशियल है आप उस पोटेंशियल को यूटिलाइज नहीं कर रहे हो, आप उस पोटेंशियल को यूज नहीं कर रहे हो, उस पोटेंशियल के थ्रू आप चेंजेस नहीं क्रिएट कर रहे, रिजल्ट नहीं क्रिएट कर रहे जो आप कर सकते हैं। यानी कि Jealousy SUBCONSCIOUS Mind का एक तरीका है आपको ये मैसेज देने का कि आपके अंदर भी वो पोटेंशियल है, आपके अंदर भी वो कैपेबिलिटी है जिस कैपेबिलिटी से आप भी वो रिजल्ट्स या उससे भी ज़्यादा अच्छे रिजल्ट्स प्रोड्यूस कर सकते हैं जो सामने वाले किसी पर्सन को मिल रहे हैं। लेकिन आप उसके लिए एक्शन नहीं ले रहे। वो एक्शन आपको लेने की ज़रूरत है, वो स्ट्रेटजीज बनाने की ज़रूरत है और अपने आप को मैसिव एक्शन में लगाने की ज़रूरत है, फिर वो रिजल्ट्स आपको भी मिलना शुरू हो जाएंगे। तो जैसे ही नेक्स्ट टाइम आपको किसी के लिए Jealousy फील हो, तुरंत अपने माइंड को ये बताइए कि मुझे Jealousy इसलिए फील हो रही है क्योंकि मैं भी इसके जैसे रिजल्ट्स प्रोड्यूस कर सकता हूँ या प्रोड्यूस कर सकती हूँ, और फिर लग जाइए उन रिजल्ट्स को क्रिएट करने में, प्रोड्यूस करने में, और आप देखेंगे कि कितना चेंज आएगा। वो सारी Jealousy डिसअपियर हो जाएगी। इनफैक्ट आप लोगों को देख के खुश होना शुरू हो जाएंगे। अब लोगों की सक्सेस आपके लिए एक ट्रिगर का काम करेगी जो आपको ट्रिगर करेगी अपने गोल्स की तरफ आगे बढ़ने के लिए। और ये प्रोग्रामिंग सोचो आपकी ज़िंदगी में कितना चेंज क्रिएट कर देगी। Right now, right from this moment, इसको अपने माइंड के अंदर प्लांट कर लो और इस नज़रिए से आप चीज़ों को देखना शुरू करो, राइट। और इस वीडियो को उन लोगों के साथ शेयर करो जिनकी आप केयर करते हैं, जिनकी आप परवाह करते हैं, जिनकी लाइफ में ये कुछ वैल्यू ऐड कर सकती है। और मुझे कमेंट करके बताइए कि आज इस वीडियो से आपने क्या लर्न किया, what you learn out of this video today, और आपके लाइफ के वो कौन से चैलेंजेस हैं, वो कौन सी चीज़ें हैं जिसमें आप मेरी हेल्प चाहते हैं, सो that मैं और वीडियोस क्रिएट करूं और आपका वो कंसर्न एड्रेस हो जाए, आपके वो प्रॉब्लम्स रिजॉल्व हो जाएं आपकी ज़िंदगी से, right. And live the life that you deserve. I will see you in the next video.